हेलो एवरिवन वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल स्पेक्ट्रॉम केरियर इंसेचूट ग्रेडी तो आज बच्चों हम लोग वैसे फंचन का रेंज निकालना सिखेंगे जिसका डोमेन फाइनेट सेट हो जिसका डोमेन फाइनेट सेट हो ऐसा बात नहीं कि आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा लेकिन यहाँ पर जो मैं मैथर सिखाने जा रहा हूँ वह बहुत ही सिंपल है और आपको एकदम असानी से समझ में आ जाएगा और सबसे अच्छी बात है कि जो मैं यहाँ पर आपको मैथर सिखाने वाला हूँ उस मैथर से आएटी मेंस और एडवांस में आने वाले कुश्चन भी स्वालब होंगे जो रेंज से रिलेटेड हो ठीक है तो चलें तो सबसे पहले जानते हैं कि वो तरीका क्या है वो मैथर क्या है उसके बारे में समझते हैं ठीक है तो देखो अगर फंचन का डॉमें फाइनेट सेट है इफ सबसे पहली बात इफ डॉमें ओफ फंचन एज फाइनेट सेट अगर फंचन का डॉमें जो है बच्चों फाइनेट सेट है तो रेंज निकालना उस फंचन का बहुत ही आसान है सबसे सिंपल है ठीक है? बहुत ही असान है, सबसे सिंपल है तो जैसे हम यहाँ पर किस function के बात कर लें? जैसे y equal to fx function है और इसका जो domain है domain जो है इस function का वो a to b है कहां से कहां है? a to b तो अब इस function का range निकालना है y equal to fx का range निकालना है तो सबसे पहला काम क्या करो? कि चेक करो कि यह function जो है, वो increasing है या decreasing है सबसे पहला काम क्या करना है? कि आपको चेक करना है कि यह function increasing है या decreasing है जैसे माग लो सबसे पहली बात करें कि अगर y equal to fx जो function है, वो increasing function है, वो कैसा function है? increasing function है कहां पर? a x belongs to a,b और a से b में यह function increasing है तो इसका मतलब सोचो कि अगर यह domain दिया हुआ है तो इस function का आपको input दिया हुआ है इस function का क्या दिया हुआ है बच्चों देखो y equal to fx जो function है वो increasing है और increasing कहा से कहा तक में है a से b तक में और इसका domain ही a to b है तो input दिया है तो range निकालने का मतलब क्या हुआ output find out करना अच्छा अब increasing function है तो चलो इसको मैं आपको graph से समझाता हूँ जैसे यह x axis हुआ और यह आपका हो क्या y axis जैसे increasing function है बच्चों यह increasing function है कहा से कहा में a to b में जैसे यह x equal to a और यह आपका x equal to b और इस interval में यह function increasing है और यह function सबसे कहा तक आया है a तक आया है और उपर कहा तक गया है देखो x equal to b अब इस function का में range निकालना है तो आप लोगों को पहले से मालूम है बच्चों कि range जो होता है range क्या होता है ग्राफ का expansion y-axis में कहां से कहां तक है तो अगर हम देखें यह जो ग्राफ है यह function का ग्राफ जो है this is graph of function y equal to fx यह function है वो increasing है तो देखें यह y-axis में कहां से कहां तक गया है तो देखो यह graph जो सबसे नीचे यहां तक आया है और उपर कहां तक गया है? यहां तक तो यह जो interval है, यही तो range होगा हमारा तो x is equal to a पर जो function का value होगा, वो फा होगा fa होगा और x is equal to b पर जो function का value होगा, वो क्या होगा fa b होगा तो यहाँ से देख़ो इस function का जो height है वो fa to fa to fa है तो range क्या हो गया range हो गया आपका fa to fb ठीक है बच्चो fa to fb तो कितना easy हुआ कि ऐसा function जिसका domain finite set हो आणि a से b हो और वो function increasing हो तो range direct क्या हो जाएगा fa to fb आणि direct limit को function में रख दो आणि x बराबर a और b function में रख दो x के जगा पर a और b आणि function का value a और b फे find out कर लो और direct range क्या लिख दो fa to fb अगर decreasing case है तो आणि कहने का मतलब तुम ऐसे समचो बच्चों कि अगर function increasing है उसका domain a to b है आणि domain a to b आणि x का value a से b है और तुम्हें निकालना क्या है fx का value range निकालने का मतलब क्या हुआ fx का value तुम्हें निकालना है तो x है अगर a to b तो आप क्या करें fx निकालना है तो क्या करें f चिपका देते हैं तो fx चिपका दिया देखो f चिपका दिया हर एक टर्म में f हर एक टर्म में चिपका दिया और sign of inequality वही रहेगा अगर increasing function है तो sign of inequality वही रहेगा और यह fx क्या है बच्चों y है तो बताओ y का value y is greater than equal to fa and less than equal to fb so range is range क्या है fa to fb correct आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि x belongs कर रहा है a से b a to b finite set domain as fx is increasing function so fx will belongs to fa to fa to fb तो यह आपका range आ गया कहां से कहां fa to b a range आ गया तो बहुत ही simple है अगर कोई function increasing है अगर कोई function increasing है इस interval में मतलब finite set है उसका domain तो range निकालना बहुत ही असान है direct x का value a और b जो lower और upper limit है उसको function में रख दो उसको function में रख दो function में put कर दो और fa to fb यह आपका range हो जाएगा जैसे example की बात करने इससे related जैसे देखो example की बात कर ले बिना examples को हम लोग को कैसे समझ में आएगा सर तो जैसे मान लो बच्चों हमें range निकालना है किसका range of y equal to e raised to the power अब आप जानते हो बच्चों यहाँ पर कि sin x का range आपको पहले से मालूम है sin x का range आपको पहले से मालूम है देखो sin x का range है minus 1 से plus 1 correct हम sin x का range जानते हैं और e power sin x का range जानना है हम e sin x का range जानते हैं और हमें जानना किसका range है e power sin x का तो जो प्रिवियस लेक्चर में जो तरीका बताया था वही तरीका अपलाई करेंगे लेकिन है क्या क्या अपलाई करोगे आप चाहोगे कि आप E इसमें लगा दें इसमें तो जैसे आप E छिपकाने जा रहे हो तो E के बारे में पता कर लो कि जो E पे पावर X जो function होता है original function क्या होता है E पे पावर X तो original जो function E पे पावर X जो E पे पावर X अप लगाने जा रहे हो यहाँ पर वो function कैसा है increasing है या decreasing है तो जो E पे पावर X होता है बच्चों E पे पावर X का graph कैसा होता है यह increasing function होता है E पे पावर X का graph तो यह function increasing है तो जब हम E को इस sign x में लगाने जा रहे है इस in equation में तो sign of inequality नहीं change होगा अगर function increasing है और उस function को in equation में आप लगा रहे हो या हटा रहे हो तो sign of inequality नहीं change होगा change क्यों नहीं होगा देख सकते हो आप F A to F B direct आया है हाना तो sign of inequality चेंज नहीं होगा तो E पे पावर minus 1 less than equal to E पे पावर sin x less than equal to E पे पावर x और E पे पावर 1 तो sign of inequality क्यों नहीं change होगा क्योंकि जो exponential function है वो एक increasing function है ठीक है और increasing function है तो मैंने आपको graph से दम बढ़ियां तरीके से समझाया है देखो तो 1 by E less than equal to ये क्या हो गया बच्चों y हो गया और less than E तो range क्या आगा आपका range देखो इस function क्या आया 1 by E to E अगर बच्चों यही बात रहा किसके case में decreasing function के case में सोचो दूसरा point अगर function decreasing है अगर function decreasing है अगर माल लो if y equal to fx is decreasing function decreasing function in x belongs to a,b तो क्या होगा आणि x कहां से कहां है a से b है that is x कहां से कहां है a से b आपको input दिया हुआ है अगर function का input दिया हुआ है आपको range निकालना है मतलब output निकालना है आपको range निकालना है आपको क्या निकालना है range निकालना है मतलब output निकालना है अब देखो बच्चों यह function कैसा है decreasing function है तो अगर X बिलॉंग कर रहा है A to B, आनि X is greater than equal to A and less than equal to B, अब जब देखो, इस X को अगर F के अंदर ले जाएं, तो Fx बन जाएगा, या तो सोचो F अगर इसमें चिपका दें, चिपकाने मत्वा समझ रहे हो, इस सभी को F के अंदर ले लो, तभी नहीं, देखो, इस X को F के अंदर लेते हो, तो ये भी F के अंदर जाएगा, और B भी F के अंदर जाएगा, तो अगर ये F के अंदर चला गया ये लोग, तो अब बताओ, F ने आतो अपने अंदर ले लिया, F ने इन सभी को अपने अंदर ले लिया, तो ये sign of inequality का क्या होगा, sign of inequality कैसा रहेगा, जैसा है वैसा ही रहेगा या बदल जाएगा तो भाईया यह डिपेंड करता है कि जो function है वो decreasing है या increasing है तो यहाँ पर जो function है वो decreasing है तो यह sign of inequality जो है वो change हो जाएगा change क्या हुआ since fx is decreasing function तो यह देखो बच्चों इसको अगर बढ़ियां से सजा करके लिखें तो क्या लिखेंगे fx is greater than equal to fb और less than equal to fa और नहीं fb is less than equal to y fb is less than equal to y and y is less than equal to fa so range क्या है आपका तो यहाँ से range क्या है आएगा range आपका आजाएगा बच्चों fb to fa है अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर अगर fx decreasing function है तो उस time sign of inequality को आप change क्यों कर दिया अगर fx decreasing function है तो f को जब लगा रहे हो तो sign of inequality को आपने change क्यों कर दिया यह आपके mind में जरूर आ रहा होगा तो चलो उस बात को clear कर देते हैं बच्चों यही पर graph से देखो आप सभी लोगों को मालूम है कि decreasing function का graph जो होता है भाईया वो कैसा होता है कुछ इस तरह से मान ले देखो decreasing function का graph हम बना लेते हैं यह decreasing function का आपने graph बना लिया यह x equal to a पर यहाँ है graph और x equal to b पर यह b point है ठीक है यह y equal to fx का graph है तो जब आपको range find out करना है तो range में क्या देखते हैं कि y axis में graph कहां से कहां तक है तो देखो y axis में graph कहां से कहां तक है उसको check करते है graph सबसे नीचे यहां तक आया है तो यहाँ पर x का value कितना है यहाँ पर b है तो y का value क्या हो जाएगा fb और यह सबसे उपर graph यहां तक गया है अनि X equal to A पर graph सबसे उपर चला गया है और X equal to B पर graph सबसे नीचे था तो X equal to A पर graph सबसे उपर चला गया है तो X equal to A पर Y का value क्या होगा F ये होगा अब मैं बोलूँ आप से कि यहां से बता वहिया देख करके कि range क्या लिखा जाएगा तो आप क्या देखोगे Y axis में graph कहां से कहां तक है तो आप बोलोगे F B to F A F B to F A तो range यहां से आप क्या बताओगे बच्चों F B to F A हीने बताओगे तो क्या हुआ क्या हुआ यहां से समझो क्या हुआ X कहां से कहां था A से B लेकिन fx कहां से कहां आया fx आया fb2 नीचे नहीं दिख रहा होगा आप लोग को देखो यहां समझो x कहां से कहां तक है a से b है x x का वैलू देखो ग्राफ कहां से कहां तक है a से लेकर के b तक लेकिन y का वैलू कहां से कहां तक आया y का जो value आया वो कहां से कहां तक आया fb to fe जब कि इसके पहले वाले case में क्या था कि अगर x a से b था तो y b fa to fe लेकिन अगर function decreasing हो गया तो y क्या हो गया fb to fe मतलब ultra हो गया इसलिए मैं बोल रहा हूं कि अगर function decreasing है तो जब in equation में decreasing function को आप लगाओगे तो sign of inequality को change कर दोगे ठीक है और इस simple सा चीज है अगर किसी simple सा चीज है अगर हम in short में बात करें in short में हम बात करें तो simple सा चीज है अगर कोई function y equal to fx है जिसका domain x belongs to a to b है ठीक है अगर fx increasing function हुआ अगर fx कैसा function हुआ increasing function हुआ तो जो y है आणि range वो direct क्या होगा fa to fb होगा fa to fb होगा देखो direct range fa to fb y का value का मतलब क्या हुआ range fa to fb और अगर fx function decreasing हुआ अगर fx decreasing हुआ तो जो y होगा वो change हो जाएगा अनि fb to fa हो जाएगा simple such चीज है this is the brief अनि आपको बस streak को आद रखना है ध्यान में इस बात को ध्यान में रखना है कि अगर कोई function का domain finite set है अनि a से b है और function fx increasing है तो उसका range क्या हो जाएगा direct fa to fb मतलब direct ये x का value ये x के जगा पर a और b आएगा तो fa और fb मिलेगा तो fa और fb मिलेगा तो अगर f function increasing है तो direct आप range लिखोगे fa to fb और अगर function decreasing है तो पलट दोगे fb to fa correct अब इस concept को हम लोग इस type के function में भी लगा सकते है इस type के question में भी लगा सकते है जैसे composite function में जैसे मालो आपको range निकालना है जिसका जैसे range निकालना है आपको y equal to f of gx का ठीक है f of gx का तो कहानी क्या होगा इसका range निकालना है कहानी क्या हो बस उचो सबसे पहली बात x अगर belong कर रहा है a से b में ठीक है तो यहां से दो बाते निकल करके आएगा यहां से कितने बाते निकल करके आएगा दो बाते देखो अगर x belongs कर रहा है a to b में अनि x का value हम लोग जान रहे हैं के x का हम लोग value जान रहे हैं कहां से कहां है और x का जान रहे हैं तो अब फिर किसका जानेंगे पहले जी का अनि रेंज निकालना है न रेंज अगर find out करना है तो आपको inside to outside जाना होगा मतलब अंदर से बाहर प्रफ हो जिसे x के बारे में जानता है x belongs to a, b तो आप सबसे पहले किसके बारे में जानेंगे जी के बारे तो आप जी के बारे में जानने से पहले आपको जी के बारे में शब।े का पता करना पढ़ेगा कि जो g function है जो g है अगर Uh अगर G कैसा हुआ इनक्रेजिग तो GX जो होगा देन GX बिलॉंग्स करेगा डारेक्ट G A to GB करेक्ट मतलब G के बारे में डारेक्ट क्या हो जाएगा मतलब A और B डारेक्ट G के अंदर चला जाएगा और G A, GB आपका GX का वैलू आजाएगा अगर फंट्सन G जो है वो डिक्रीजिंग हुआ देन जो GX होगा वो बिलॉंग्स करेगा ये दोनों तो G के अंदर जाएगा लेकिन क्या लिखा जाएगा GB2GA डिक्रीजिंग फंट्सन है देखो पलट गया तो हम X जानते था तो क्या जान लिया GX जान लिया अब GX अगर जान गए तो आप किसको जान लेते हैं F को अब यहाँ भी कहानी वही उत्ता है कि अगर F फंट्सन इसमें भी दो बाते इसमें भी दो बाते आ जाएगा अगर F फंट्सन अगर F इंक्रीजिंग होगा तो इस केस में F इस केस में क्या होगा F of GX बिलॉंग्स करेगा डिरेक्ट इसमें F के गोद में आ जाएगा F of G A कोमा F of G B और अगर फंट्सन इसमें डिक्रीजिंग होगा F तो अब यह पलट जाएगा मतलब क्या होगा F of GX क्या होगा F of GX हो जाएगा देखो फंट्सन F दिक्रीजिंग है जो F के अंदर यह जा रहा है लेकिन F फंट्सन कैसा है दिक्रीजिंग है तो क्या हो जाएगा पहले यह वाला F G B कोमा F G A F G A बात समझा तो सिमिलरली इस टैप का इसमें भी होगा कोई दिक्कत है कभी-कभी situation आपके पास कैसा आएगा जानते हो कभी-कभी situation ऐसा आएगा कि Y equal to जैसे F of GX है F of GX है आप GX के बारे में पहले से जानते हो GX जो है वो बिलोंग कर रहा है A से B में GX कहा से कहा बिलोंग कर रहा है A to B मतलब आप अंदर वाले function का range आप जानते हो लेकिन जानना किसका है पुरे function का तो इसमें दो बात है अगर F function increasing है तो F of GX जो होगा वो डारेक्ट क्या बिलोंग करेगा F A to F B करेक्ट और अगर F function decreasing होगा तो F of GX क्या होगा क्या बिलोंग करेगा F B to F A देखो अरे भाईया GX का range कहा से कहा है A to B एकदव उसी type का जैसा उपर लिखा है GX कहा से कहा बिलोंग कर रहा है A to B आप GX को जानते हो जानना किसको है इस पूरे को तो GX का value A से B है तो F of GX का क्या होगा तो आप क्या सोचोगे अरे GX बराबर ये है तो GX के जाएगा ये रख देंगे तो ये F A आ जाएगा तो F of GX जो होगा अगर F function जो इंक्रीजिंग है तो F A to F B होगा और अगर F function डिक्रीजिंग है तो F B to मतलब कहने का मतलब भाया जब F function डिक्रीजिंग हो जब F function आपका डिक्रीजिंग हो तो ये पल्टी मार देता है क्या होता है चेंज करके लिख देते हैं बदल के लिख देते हैं या तो ऐसे भी ध्यान रख सकते हो कि आप solve करो इन equations को तो आनि इन equations मैं ऐसे आद रखो जदी डिक्रीजिंग F function को जदी डिक्रीजिंग F function को इन Equality में आथो इन equations में डिक्रीजिंग F function को इन equations में लगाते हैं या हटाते हैं तो sign of inequality sign of inequality change हो जाता है sign of inequality change हो जाता है यही होता है इसलिए बदल जाता है देखो Fx अगर decreasing function है तो sign of inequality change हो जाता है अभी जैसे x है a to b है आप तुमने क्या किया fx लगाया तो fx जैसे x a to b है correct आपने fx f लगा दिया सभी में f यह fb अब यह अगर जो function f लगा रहे हो यह function अगर increasing रहेगा तो यह sign of inequality वैसे रहेगा लेकिन अगर यह function decreasing रहेगा कौन f तो यह sign of inequality बदल जाएगा तो पूरा यह जो पूरा में गें समझाया है यह ठीक है यह short trick है चलो यह short में आप लोग कर लेंगे this is a trick short trick कि ऐसे कर लो लेकिन moral of the जो इसके पिछे concept है वो क्या है आपने ग्राफ से देखा उस concept को अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज बता दे रहा हूँ कि भाईया जब decreasing function को आप कहीं पर भी कोई भी chapter में in equation में लगाते हो या उस in equation के बाद से हटाते हो तो sign of inequality को आप change कर देना ठीक है sign of inequality को change कर देना अब चलो इस चीज को आपके mind में examples ले करके बताते हैं question से देखो जैसे माल लो बच्चों आप लोगों को range निकालना है किसका range of y equal to root under x square plus x plus 1 का आपको इस function का range निकालना है ठीक है इस function का आपको क्या करना है range find out करना है तो कैसे find out करेंगे देखो सबसे पहले इस function जो square root है इसके अंदर जो function है इसका range बता करते हैं और यह देखो quadratic है और आप लोग quadratic का range आप लोग को पहले ही बता दिया गया है कि कैसे find out करते हैं तो आप लोग को पता है न कि यह x square plus bx plus c का जो range होता है अगर यह greater than 0 है तो range क्या होता है range जो होता है आप लोग को बताया गया है range क्या होता है minus d by 4 यह to infinity होता है और अगर यह less than 0 है यह y equal to अगर यह less than 0 है तो range जो होता है वो आप लोग को बताया गया है minus infinity to minus d by 4 यह तो यह quadratic expression है और इस formula से इस concept से हम इसका range आसानी से निकाल सकते है अब ऐसा नहीं कि इसका range दिया रहेगा आपको और आप काम के वो इतने करोगे तो इसका range निकाल सकते है तो देखो और कौन सा category में जाएगा x square का coefficient of 1 मतलब यह greater than 0 है तो range जो होगा इसका minus d by 4 यह होगा तो अगर हम पहले इसका range निकाल लें x square plus x plus 1 का अगर हम range निकाल लेते हैं ठीक है इसका range निकाल लें अगर हम इस function का तो यह कहां से कहां belong करेगा देखो this will belongs to यह कहां से कहां belong करेगा minus d by 4 यह अब इसका d निकालोगे बच्चों तो क्या होगा b square अगर x का coefficient कितना हो 1 तो 1 square minus 4 यह सी अगर 4 a का value 1 और c का भी value 1 तो minus d by 4 a 4 into a का value कितना है 1 to infinity अगर this implies that x square plus x plus 1 belongs to इसको solve करो तो 1 minus 4 is minus 3 and minus 1 this is 3 by 4 to infinity तो देखो x square plus x plus 1 का जो range आ गया वो 3 by 4 to infinity आ गया मतलब इसका range हमें मालूम पढ़ गया इसका range हम लोग को मालूम पढ़ गया लेकिन हमको range जानना है इस function का किसका square root का तो आप लोग बताओ square root जो function है वो कैसा function है increasing या decreasing तो आप लोग को अगर ध्यान हो y equal to root x का जो graph होता है वो ये होता है y equal to root x का graph तो ये कैसा जा रहा है ये increasing है कैसा function है जो root है वो increasing है increasing function है तो जैसा कि आप लोग को पता है कि square root increasing function है तो direct अगर हम यहां root लगा रहे हैं देखो root लगा दिया इधर तो इधर भी direct root लग जाएगा और बदलना नहीं है अगर function increasing है यह root लगाया तो आपको change नहीं करना है root 3 by 4 देखो यहां से समझो अगर x belongs कर रहा था मतलए f के अंदर वाला function यह से भी बिलोग कर रहा था और fx अगर increasing है तो y direct क्या हो गया f यह to fb आनि direct f लगा दिया इसमें और इसमें भी और अगर f decreasing है तो यह पलट गया f तो direct लगा इसमें लेकिन यह change हो गया अच्छा यह question किस category का type का था इसके type का देखो अंदर वाला function gx का range अगर gx अगर belong कर रहा है a से b तो अगर f increasing है अगर f increasing है तो देखो f of gx आनि इसमें f लगा दिया यहां भी यहां भी f लगाया तो वो as it is रहा लेकिन अगर f decreasing है तो देखो यह change हो गया f b पहले और f यह बाद में ठीक है तो इस question से आपको समझ में आ गया होगा तो इसका range हम लोग आसानी से find out कर लिए correct आनि अगर कोई function है जिसका domain finite set है और वो ऐसे function का range नेकालना है तो सबसे पहला काम है उस function का behavior चाहिए करो कि वो increasing है या decreasing अगर increasing है तो direct upper limit और lower limit रख दो वही range होगा और अगर function decreasing है तो upper और lower limit रख रखो लेकिन जो आएगा वो f b to f याएगा मतलब पलट करके लिख दो यह चीज है चलो और भी question हम लोग देखते हैं करते हैं क्या आमसरा आता है और भी question को solve कर लेते हैं ठीक है क्या आता है बच्चों जैसे इसका range निकालना है y equal to log of x square plus x plus 1 with base 1 by 2 आप देखो base 1 by 2 तो अभी हम लोगों ने इसका range find out किया था और range क्या आया था x square plus x plus 1 belongs to 3 by 4 to infinity अभी देखा होगा आपने हम इसका range जान रहें लेकिन हमें जानना है इस function का range हम इसका range जान रहें लेकिन जानना है इस function का range तो यह जो log है log का graph कैसा होता है यहाँ पर देखो जो base है भाईया यह base है 1 से कम तो log x जिसका base 1 से कम होता है उसका graph यह होता है मतलब decreasing, decreasing person तो यह जो log है वो देखो decreasing है तो जैसे हम log इसमें लगाएंगे base हाप का यह लगा दिया function में तो होगा क्या बच्चों, होने वाला क्या है कि यह जो है यह बदल जाएगा देखो यह log के अंदर आया, log के अंदर ही आ गया यह लोग भी log के अंदर आएगा लेकिन पहले कौन लिखा जाएगा infinity और बाद में कौन यह log 3 by 4 with base 1 by 2 ऐसा क्यों हुआ देखो यह change होगा क्यों change हुआ अगर f expansion decreasing है तो जब f के अंदर इसको लेते हैं तो यह बदल जाता है f भी पहले और f यह बाद में तो यही चीज हुआ यहाँ पर simple सा चीज़े देखो अब आप लोग को पता है log infinity मतलब x infinity है तो देखो अगर log के गोद में जब base 1 से काम है जब log के गोद में infinity है तो y का value देखो minus infinity आता है तो यह minus infinity to log 3 by 4 with base 1 by 2 आ गया और यह क्या चीज है y है अनि range जो आ गया आपका वो range क्या आया बच्चों minus infinity to log 3 by 4 with base 1 by 2 this is our range तो हाँ यह तो typical चीज है ऐसा नहीं कि बहुत ही असान है लेकिन अब ध्यान से इसको समझो तो यह सबसे simple है सबसे short में solve होता है ठीक है बच्चों तो I think आप लोगों को यह चीज बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा अब यह question अराज होता है कि सर अगर function इस interval में ना तो increasing है ना ही decreasing है तो क्या करें यह function इस interval में ना तो increasing है ना ही decreasing है तब सर क्या किया जाए तब क्या करें सर तब आपको क्या करना है उस case में उस function का graph draw कर लेना है क्या draw कर लेना है उस function का graph draw करके उस interval में अनि X belongs to A to B interval में dark कर ले अर उस interval में केवल आप देखो मालनो कभी function क्या हुआ कभी function इस तरह से देखो इस तरह से increasing decreasing दोनों हो गया वे फंसन के graph इस तरह से जा रहा है लेकिन आपको देखना कहां तक है केवल यह से लेकर के बी तक जैसे यह और यह भी हो गया तो आप ईस इंट्रवल में देखों अगर डॉमेंच यह दिया है तो आप इसी इंट्रवल में देखोंगे ना इसा नहीं कि उधर देखने लगा कि सबसे नीचे सर यहां तक आ रहा है आपको यह डॉमेंच दिया यह तो घुप तक ही बढता है तो उसको हम लोग बोने निदर इंक्रिजिंग नौर डिक्रिजिंग ठीक हैं अब उसमें हम लोग को उसके गोद में हम लोग कोई function बठा दिया साइनए जिन एक जेनेग में कोई function बठा दिया जयसे y तक आए यह वाला बंदन यहां जिसे घेइकस से तो हम क्या करेंगे हम जान रहे हैं अच्छा पढ़ा है और यह साइने इंधर ना इंक्रीज करता है तो भइया आपको दुनिया से मतलब नहीं है आपको केवल कहां से कहां देखना है जी रो से पाई यहां यहां पाई-बै तो गॉमा और ग्राफ से भी देख रहा है देखो 0 से 1 आई बास समझ में तो कहने का मतलब अगर function ना तो increasing है ना तो decreasing है then at first draw the graph and set the region from A to B ओके बच्चों तो आज की lecture में हम लोग इतना ही करते हैं और लगभग मैंने सारे method आपको range निकालने के लिए सिखा दिया ठीक है ऐसा बात नहीं कि इतना ही तरीके हैं और भी तरीके हैं लेकिन जैसा जैसा question आएगा वैसा वैसा हम लोग range निकालने के लिए मतलब method supply करते हैं ठीक है मैं नहीं बोल रहा हूँ कि इतना ही से पूरा function का range निकल जाएगा complete function का range निकल जाएगा तो ऐसा कोई rule नहीं है कि दुनिया में जितना भी function है सभी का range हम लोग यही चार तरीके से निकालने जो मैंने ये चार lecture तीन या चार lecture में जो मैंने discuss किया है ऐसा नहीं है ठीक है तो इसकी लिए आपको ज्यादा से ज्यादा question practice करना पड़ेगा चलो बच्चों thank you